हेलो दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब परिवार में मैं आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। बात करते हैं आज के वीडियो को लेकर के BTC DElEd 2nd semester के तहत आज हम बात करने वाले हैं सामाजिक अध्ययन के SOLVED Q PAPER 2016 के बारे में। भाग एक के बारे में आज के एक दो दिन पहले हमने बात की थी, जो आपके बहुविकल्पीय प्रश्न, आ, उनके उत्तर स्पष्टीकरण सहित। आज हम बात करेंगे अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो भी थे उनके क्वेश्चंस को देखेंगे, उनके आंसर्स को देखेंगे, उनका एक्सप्लेनेशन, उनके एक्सप्लेनेशन के भी बारे में जो है हम आज बात करेंगे। अगर मैं बात करूँ जो है आपके लाइव क्लासेस को लेकर के, तो साढ़े आठ बजे आपकी लाइव क्लासेस होती हैं। आज का भी सब्जेक्ट जो कल का था वही होगा, प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास आपका जो है सब्जेक्ट होगा और उसी से जो है क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो साढ़े आठ बजे उम्मीद करता हूँ कि आप, आशा करता हूँ आप सभी लोग जो है उपस्थित रहेंगे। चलिए बात कर लेते हैं जो है क्वेश्चन पेपर को लेकर के यहाँ पे। और, अ, मैं बता दूँ, SST में मैंने ज्योग्राफी का जो है आपका इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ाया था। शैल होप सो आज ही आपको मिल जाएगा जो है कि शैल क्या होते हैं, शैल के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं, उसका वीडियो आप सभी को आज मिल जाएगा। चलिए इसमें बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सोलह नंबर सवाल। जी हाँ, इसमें पूछा था आपका 2016 के पेपर में कि प्रथम व द्वितीय बौद्ध सभाएं किनके शासनकाल में आयोजित की गई थीं। तो यहाँ पर जो ये टेबल बनी हुई है, इससे आप चारों बौद्ध सभाओं, जी हाँ, जो बौद्ध सभाएं हुई थी किसके शासनकाल में हुई थी, अध्यक्ष कौन थे, किस समय हुई थी, ये सब आप यहाँ से जान सकते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, एक एक करके मैंने यहाँ पर, आ, बताया हुआ है। जैसे प्रथम बौद्ध संगीति जो हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, जी हाँ, आ, जो गौतम बुद्ध जी थे मृत्यु के तत्पश्चात फोर एटी थ्री ईसा पूर्व में, फोर एटी थ्री बीसी, स्थल था राजगृह, जिसको राजगीर बोलते हैं, सप्तपर्णी गुफा में हुआ था। उस समय जो राजा थे वो थे अजातशत्रु, और अगर बात की जाए अध्यक्ष को लेकर के तो महाकश्यप थे। द्वितीय जो हुई थी थ्री एटी थ्री ईसा पूर्व में हुई थी वैशाली में, जी हाँ, कालाशोक के काल में साबाकामी उसके अध्यक्ष थे। तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुई थी, पाटलिपुत्र अशोक थे राजा उस समय, और मोगलीपुत्र तिस्स, जी हाँ, मोगलीपुत्र तिस्स जो है अध्यक्ष थे। वहीं चतुर्थ बौद्ध संगीति एक ईस्वी में कुंडलवन कश्मीर में हुई थी, कनिष्क राजा थे और वासुमित्र, जी हाँ, वासुमित्र जो है अध्यक्ष थे। तो ये बात हो गई आ, आपके बौद्ध संगीति को लेकर के। एक ट्रिक भी मैंने इसकी बताई थी आप लोगों को, जो है वीडियो में दे दूंगा, वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। आप जो बौद्धकालीन जो सभाएं थीं उसकी ट्रिक आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इसमें पूछा था कि भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए थे, ये आपका सवाल था। एक एक नंबर का क्वेश्चन है। तो जो आंसर है आपका वो है इंडो यूनानी, जिसको हिंद यूनान भी कहते हैं। तो हिंद यूनानी जो लोग थे उन्होंने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे। यहाँ पर लिखा है हिंद यूनानियों के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं वीडियो पॉज करके अच्छी तरीके से। चलिए आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन को लेकर के। इसमें है वराह मिहिर कौन था। वराह मिहिर के बारे में एक सिंपल सा सवाल है जो है कि वराह मिहिर कौन था।
लिखा हुआ गुप्तकालीन महान गणितज्ञ व ज्योतिषाचार्य था जो है वराहमिहिर की अगर बात की जाए, वराहमिहिर का जो जन्म हुआ था 499 में, सन 499 ब्राह्मण परिवार में हुआ था। यहाँ पे लिखा हुआ है कि कहाँ के निवासी थे वराहमिहिर के, को लेकर के। एक गणितज्ञ खगोलज्ञ थे ये, इनकी पुस्तक का नाम था पंच सिद्धांतिका, पुस्तक का नाम अच्छी तरीके से याद रखिएगा। आगे इसमें लिखा हुआ है कापित्थक जो उज्जैन के पास में है, में इनके द्वारा विकसित गणितीय विज्ञान का जो गुरुकुल है 700 वर्षों तक अद्वितीय रहा। ये जो है वराहमिहिर के बारे में जानकारी थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की बात कर लेते हैं। 19, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रांत में है, इसे किस शासक ने बनवाया था? कोणार्क के सूर्य मंदिर की बात हो रही है। चलिए इसका मैं PDF दे दूंगा आप लोगों को, डिस्क्रिप्शन में चेक, चेक करिएगा वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके देखिए। कई बार होता है आप लोग जान नहीं पाते कि डिस्क्रिप्शन कहाँ पे होता है, तो मैं बता दूं आप लोगों को, ये आपका जो है मोबाइल का अगर स्क्रीन होगा या आपके जो है लैपटॉप का या आपके पीसी का, तो आप यहाँ पे देखेंगे, आप यहाँ पे देखेंगे एक ऐसे निशान बना होगा, जी हाँ, तीर का नीचे निशान बना होगा, वीडियो के बॉटम में राइट साइड में एकदम ऐसे आपका निशान बना होगा, आपको इसी निशान पे क्लिक करना है। ठीक है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, ये आपका वीडियो है, यहाँ पर एक निशान ऐसे बना होगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको कई सारे लिंक्स जो है देखने को मिल जाएंगी, वीडियो कब पब्लिश हुआ, किस ईयर में हुआ, बाकी और सारे लिंक्स मिल जाएंगे, और यहीं से आपको जो है, जो है आपकी जो PDF फाइल है वो भी आपको मिल जाएगी इस वीडियो की। ठीक है, और बाकी डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए भी मैं अलग से बता रहा हूँ, डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर वाले भी जो है लिंक्स देख सकते हैं, काफ़ी कुछ वीडियोज़ उनके बारे में ऑलरेडी Lectures लिए जा चुके हैं, तो वो भी अपना देख सकते हैं। चलिए, तो इसमें पूछा था कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है किस प्रांत में है, किसने बनवाया था, ये आपका सवाल था, किस शासक ने बनवाया था। तो जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है वो पुरी जिले में पुरी के जगन्नाथ मंदिर से 21 मील, जी हाँ, पूर्वोत्तर यानी उत्तर पूर्व समुद्र तट पर चंद्रभागा नदी, ध्यान रहे चंद्रभागा नदी के किनारे है। यहाँ का जो सूर्य मंदिर है, यानी कि ये कोणार्क का सूर्य मंदिर की बात हो रही है, काफ़ी प्रसिद्ध है। इसमें बताया गया है कि रथ में 12 जोड़े विशाल पहिए लगे हैं, इसमें 7 शक्तिशाली जो घोड़े हैं उसको खींच रहे हैं। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में 1984 में यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में इसको शामिल किया गया। जो निर्माण हुआ था कोणार्क के सूर्य मंदिर का वो हुआ था 1253 से 1260 के बीच करवाया गया था। और जो रचना, जो निर्माण हुआ था वो हुआ था गंगा साम्राज्य या गंग वंश के महाराजा थे नरसिंह देव प्रथम। बहुत बार आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण जो है किसने करवाया था, तो नरसिंह देव प्रथम थे, ये थे गंगा साम्राज्य या गंग वंश के जो है ये राजा थे। चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, चोलों के शासनकाल में जनपद व गांव को क्या कहा जाता था? तो जनपद को नाडु बोलते थे, ध्यान दीजिएगा एकदम, नाडु और गांव को कुर्रम कहा जाता था। सिंपल सा वन लाइनर क्वेश्चन है आप जो है नाडु और कुर्रम, यानी आपका जो चोलों के शासनकाल में जनपद, यानी आप जब जिले की बात होती थी तो नाडु बोलते थे और कुर्रम जो है वो गांव होता था। चलिए आगे बात कर लेते हैं। आप सभी को मैं बता दूं, आप Unacademy Learning App से भी पढ़ सकते हैं, वहां पर भी मैं जो है Lectures मेरे मिल जाएंगे। Mahesh Mishra नाम से, मेरे नाम से आप सर्च करेंगे तो वहां पर Lectures आपको मिल जाएंगे देखने को। C T T, U P T T, mock test, D El Ed first semester वाले खासकर जो है आप वहाँ से जा कर के पढ़ सकते हैं। टीचिंग लर्निंग प्रिंसिपल इस समय मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ पे, शिक्षण अधिगम का सिद्धांत। चलिए, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच के युद्ध का क्वेश्चन था कि इब्राहिम लोदी और बाबर का युद्ध कब और कहाँ हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस यही हुआ था इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर पूरा नाम था इनका। इसमें लिखा हुआ है कि आ, उत्तर भारत में लड़ा गया जो है इलाके मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई, उसके बाद मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई। यहाँ पे कुछ और पॉइंट्स लिखे हुए हैं। पंद्रह सौ छब्बीस में काबुल के तैमूरी शासक जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की सेना ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी की एक बड़ी सेना को परास्त किया था। ऐसा कहा जाता है कि बाबर की सेना में केवल पंद्रह हज़ार सैनिक थे, जबकि इब्राहिम लोदी के जो का जो सेना बल था एक लाख तीस हज़ार के आसपास था। फिर भी अत्याधुनिक जो उसके पास तोपें थीं बाबर के पास, उसी के जो है एक तरीके से बल पर या उसी को साथ लेकर के जो है वो विजयी हुआ। चलिए, तो आपको डेट अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस, पानीपत का प्रथम युद्ध। जी हाँ, चलिए आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। इसमें पूछा था मोहम्मद साहब के पांच सिद्धांतों में ज़कात का अर्थ। अगर मैं बात करूँ ज़कात के अर्थ को लेकर के, तो पांच सिद्धांतों में ज़कात का जो मतलब होता है वो ये है कि अपनी आमदनी का ढाई परसेंट, जी हाँ टू पॉइंट फाइव परसेंट हिस्सा जो है वो गरीबों को दान में देना चाहिए। ये है ज़कात का अर्थ। तो इसमें कई सारे नियम भी हैं कि अब ज़कात जो है कौन दे सकता है, कौन ले सकता है, किसको नहीं दिया जा सकता। कौन दे सकता है मतलब जैसे अगर आपकी आमदनी हो रही है तो भी आप जो है दीजिए, ठीक है। आप बालिग हो, आप जो है एक तरीके से आमदनी आपकी हो रही हो तो आप ज़कात दे सकते हैं। किसको दे सकते हैं? गरीब है कोई, उसको दे सकते हैं आप, ठीक है। आप जो है <clears throat> अगर बात की जाए अपने भाई बहनों को ज़कात दे सकते हैं, अपने बच्चों को और अपने मम्मी पापा को नहीं दे सकते, ठीक है। तो ये सारे नियम कानून हैं इसमें जो है आप अपने रिश्तेदारों को ज़कात दे सकते हैं बिल्कुल। तो ये है जो सालाना आमदनी होती है उसका आप ढाई परसेंट जो है गरीबों में दान कर दीजिए, जो मैंने बोला रिश्तेदारों में या और लोगों में जो है आप दान कर सकते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं। इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पूछा था, पृथ्वी की भूपर्पटी के अंदर के नीचे अधः स्तर में तीन परतें कौन सी हैं? तो इंटरनल स्ट्रक्चर पूरा मैंने पढ़ाया हुआ है। भूपर्पटी के नीचे पूछा है कौन सी परतें हैं, तो सियाल, सीमा और निफे। देखिए अक्सर आप लोगों में शायद ये सवाल जो है उमड़े या जो है पैदा हो कि पृथ्वी की भूपर्पटी के नीचे अधः स्तर में पूछा है तो आपका एक जो है क्रस्ट हो सकता है, या आप ऐसे लिख दें कि भूपर्पटी मेंटल और आप क्रोड लिख के चले आए, ठीक है, तो सही हो सकता है बिल्कुल। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़िए, पूछा है भूपर्पटी के नीचे यानी क्रस्ट के नीचे, तो क्रस्ट को ही आपका जो है बिल्कुल आपका सियाल ही बोलते हैं। लेकिन आप जब ऐसे सवाल आए तो आप सियाल, सीमा और निफे लिखिएगा, ठीक है, वो आपका सही होगा। चलिए अगले सवाल के बारे में बात कर लेते हैं। 24 नंबर क्वेश्चन, आग्नेय शैल की विशेषता के बारे में पूछा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैग्मा या लावा के जमने से जो है आग्नेय शैल या इग्नियस, इग्नियस रॉक आपकी जो है बनती है। रॉक ही, जो रॉक हैं क्या होते हैं, व्हाट इज रॉक्स या जो what are rocks, उनके बारे में, या आपके टाइप्स कितने होते हैं उनके बारे में आज ही हम बात कर लेंगे जो है। चलिए, ग्रेनाइट, बेसाल्ट, पेगमा, क्या है, पेगमाटाइट और इसमें गैब्रो, ये सारे जो है आपके जमने के कारण बनती हैं। ये सारी जो है आपकी आग्नेय शैलों के अंतर्गत आती हैं। अगर बात की जाए तो आग्नेय चट्टानें जो है स्थूल, परत रहित, कठोर संघनन और जीवाश्म रहित होती हैं। आर्थिक रूप से बहुत ही संपन्न चट्टानें होती हैं। इसमें लोहे की मात्रा सर्वाधिक देखने को मिलती है। चट्टान के क्षरण से काली मिट्टी का निर्माण होता है। चुंबकीय लोहा, निकल, तांबा, सीसा, जस्ता, प्लेटिनम, ये सारे यहाँ पर इसमें देखने को मिलते हैं। एक्स्ट्रा इसमें और भी चीज़ें हैं, बहुमूल्य खनिज अयस्क पाए जाते हैं, विवर्तनिकी घटनाओं को जो है जन्म देते हैं। और सबसे बड़ी बात, इनकी रचना और रासायनिक संगठन जो होता है यानी केमिकल कॉम्पोजिशन की बात की जाए, इसके स्ट्रक्चर को लेकर के बात की जाए तो पृथ्वी के अंतरतम और मेंटल के बारे में संपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराता है। जी हाँ, जो आपका मैंने अर्थ स्ट्रक्चर की जो बात की थी, जो मेंटल है बीच का भाग, उसके बारे में जानकारी काफ़ी कुछ देता है। क्वेश्चन नंबर 25 में आपसे पूछा था ज्वालामुखी के कितने प्रकार होते हैं। तो ज्वालामुखी के मैंने यहाँ पर डेफिनेशन बता दी है, आप देख सकते हैं कि डेफिनेशन क्या है इसमें जो है। ज्वालामुखी जो है भूपटल पर वह प्राकृतिक छेद या दरार होता है, जी हाँ, जिसको आप पोर्स बोलते हैं तरीके से, जिससे होकर पृथ्वी के अंदर जो पिघला पदार्थ होता है जिसको मैग्मा बोलते हैं, गैस या भाप या राख के रूप में बाहर निकलता है। पृथ्वी के अंदर पिघला पदार्थ जो ज्वालामुखी के रूप में बाहर निकलता है इसे लावा या भूराल बोलते हैं आप, ठीक है, तो आप बता सकते हैं। और ये जो घटना होती है ये ज्वालामुखी अथवा वॉल्केनिज्म कहलाती है। चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें। अगर मैं प्रकार की बात करूँ ज्वालामुखी के प्रकार, तो इसमें सक्रिय जाग, जागृत ज्वालामुखी है यानी कि एक्टिव वॉल्केनो। इटली का एटना या स्ट्रॉम्बेली की बात करें तो आपके एग्जाम्पल्स में आ जाएंगे, मैंने एग्जाम्पल भी दे दिया है। सुषुप्त या निद्रित यानी कि डॉर्मेंट वॉल्केनो कौन से होते हैं, विसुवियस है आपका, जापान का फ्यूजियामा है। मृत या शांत जिसे अफ्रीका किलिमंजारो है अफ्रीका का, दक्षिण अमेरिका का चिम्ब राजो करके, हवाई द्वीप का मिनाको है, ईरान का कोह सुल्तान करके है। तो ये आप बता सकते हैं। आप लोग बताइएगा जो है अगर आपको पता हो कि इस समय जो सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, जी हाँ, सक्रिय एक्टिव वॉल्केनो जो है पूरे वर्ल्ड में, वो कौन सा है, ठीक है।
आ, आपके उत्तर का मैं इंतज़ार करूंगा, देखते हैं कि आ, कितने लोगों को पता है। सबसे सक्रिय ज्वालामुखी, जी हाँ, एक्टिव वॉल्केनो या एक तरीके से सबसे ज़्यादा एक नुकसानदायक बोल सकते हो जो है, हानिकारक जो भी आप कहें, तो वो आपका जो है वॉल्केनो या ज्वालामुखी कौन सा है, उसका उत्तर आप लोग दीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। हवाई द्वीप का शायद है कोई जो है, बताइएगा उत्तर में। 26 में बालू का बालू का स्तूप जो है कहाँ पाए जाते हैं? इसमें लिखा हुआ डिटेल में कि पवन द्वारा रेत एवं बालू के निक्षेप से निर्मित टीलों को बालू का स्तूप कहते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि ये ऐसे स्तूप कहाँ पर देखने को मिलते हैं। दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि यहाँ पर जो नए हैं इलेक्ट्रॉनिक स्टडी पर काफ़ी लोग हैं, लगभग अगर 100% लोग आते हैं तो उसमें से, जी हाँ, उसमें से लगभग 25 से 30% ही लोग हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। बाकी लोग आते हैं और चले जाते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, अनुरोध है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कोई इसका जो है पैसा नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्त। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिन्होंने कर लिया है उनको बहुत बहुत शुक्रिया उनका। चलिए, और रेड बेल आइकन जो है उसको भी बिल्कुल भी दबाना मत भूलिएगा, वो आपकी एक नोटिफिकेशन की एक तरीके से एक मैसेज की बटन है। जो भी वीडियोज़ मैं यहाँ अपलोड करता हूँ आपको वो तुरंत जो है उसका आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा, आपको एक मैसेज के थ्रू पता लग जाएगा कि ये मैंने वीडियो अपलोड किया है। चलिए, एक क्वेश्चन था 27 नंबर पूछ रहा था, इसमें जो है सूर्यातप यानी कि सोलर रेडिएशन आपका ये क्या होता है। अगर बात की जाए तो सौर विकिरण या सूर्यातप, चलिए बात कर लेते हैं। तो इसमें ये था कि सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने वाले सौर विकिरण ऊर्जा को सूर्यातप बोलते हैं। जी हाँ, और इसमें लिखा हुआ है कि ऊर्जा लघु तरंगों के रूप में सूर्य से पृथ्वी पर पहुंचती है। तो मैंने उसमें बताया था, आपको ध्यान होगा कि किस तरीके से जो सोलर रेडिएशंस होती हैं वो अर्थ सरफेस पे आती हैं और किस तरीके से वो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन यानी कि पार्थिव विकिरण बन करके वो जो है वापस जाती हैं, कितना कुछ भाग जो है एब्जॉर्ब हो जाता है, कितना कुछ जो है एटमॉस्फेयर में वापस निकल जाता है, सबके बारे में जो है मैंने Lectures में बताया हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 है आपका, मिस्ट्रल और ब्लिजर्ड हवाएं, मिस्ट्रल और ब्लिजर्ड हवाएं कहाँ पर चलती हैं? तो अगर मिस्ट्रल की बात की जाए, सबसे पहले रोन घाटी फ्रांस में जाड़े में चलने वाली ठंडी हवा है मिस्ट्रल हवा, ठंडी ध्रुवीय हवाएं भी आप इसको बोल सकते हैं। वहीं अगर ब्लिजर्ड या हिम झंझावात, जी हाँ, हिम झंझा झंझावात आपको हिंदी इंग्लिश में इसको स्टॉर्म बोलते हैं। जी हाँ, जैसे आप जब बोलते हैं ना कि ब्रेन स्टॉर्म, एक टर्म है B R A I N, brain storm, S T O R M, मतलब मस्तिष्क झंझावात। झंझावात मतलब होता है, जैसे आप लोग स्टॉर्म सुने होंगे ना, चक्रवात टाइप का एक टर्म है जो है, तो ब्रेन स्टॉर्म मतलब होता है कि आप अपने मस्तिष्क झंझावात, मतलब आप अपने मस्तिष्क को खंगालिए, कोई आपको सवाल दिया गया है आप उसको जो है खोजिए, उसके उत्तर को खोजिए, ये होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग, ठीक है। तो ये हिम झंझावात है, ठीक है। आपका बर्फ हो गया जो है, आप जो बर्फ होता है उसका झंझावात जो है ये होता है, ये ब्लिजर्ड हवाएं होती हैं, मतलब जो बर्फ़ के टुकड़े होते हैं वो कहीं ना कहीं से जो है आपको उड़ते हुए एक तरीके से जो है चक्रवात टाइप के उसमें उड़ते हुए दिखाई देते हैं इन प्रकार की हवाओं में। तो ब्लिजर्ड बर्फ़ के कारण में युक्त कणों से युक्त जो ध्रुवीय हवाएं होती हैं वो आपकी ये होती हैं। रूस के टुंड्रा प्रदेश व साइबेरिया में इनका जो है स्थानीय नाम पुरगा, जी हाँ, रूस के टुंड्रा प्रदेश में इनको पुरगा कहते हैं, वहीं साइबेरिया में इनका नाम जो है बुरान है।
ये अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा जो है इस चीज़ का भी। चलिए आगे बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, इसमें पूछा था संविधान सभा कब बनाई गई, इसमें कुल कितने लोग थे। तो मैं बता दूं संविधान सभा जो बनाई गई थी इसमें सबसे पहले कुल सदस्यों की संख्या 389 निर्धारित की गई थी, दो सौ बानवे जिनमें से जी है 292, अ, सदस्य जो है ब्रिटिश प्रांत से थे, 93 जो थे वो देशी रियासतों से थे, और इसमें विश-, अ, जो शेष 4 सदस्य थे वो जो है आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्रों से जो है आए थे। प्रथम अधिवेशन जो है आपका 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। अस्थायी अध्यक्ष उस समय बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। उसके बाद स्थायी अध्यक्ष बनाए गए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी 11 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर को आपका प्रथम अधिवेशन, उसी समय अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, 11 दिसंबर को स्थायी अध्यक्ष परमानेंट जो प्रेसिडेंट थे वो बनाए गए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उद्देश्य प्रस्ताव जो है आपका 13 दिसंबर 1946 को जो है आ-, लाया गया था, यानी कि ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा। ठीक है, बाकी आपका जो है आप सभी को पता ही होगा कि 26 नवंबर 1949 को आपका किस तरीके से बन के तैयार हुआ, 26, अ, नवंबर 1950 या जब भी आपका लागू हुआ, तो बाकी डिटेल तो मैं इसके पहले भी बता चुका हूँ आप लोगों को, तो आप लोगों को अच्छी तरीके से पता होगा। चलिए, बाकी आप सभी को पता है कितने अनुच्छेद हैं, कितने आपके जो है इसमें भाग हैं और कितने, चलिए बात ही कर लेते हैं। अनुच्छेद 395 भाग की बात की जाए तो आपके 22 भाग हैं और 12 शेड्यूल्स यानी कि आपके जो है स्केड्यूल्स 12 जो है देखने को उसमें मिलते हैं। जी हाँ, चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 30 की बात की जाए जो है अनुसूचियों की बात मैंने की 12, हिंदी में जान लीजिए। क्वेश्चन नंबर 30 की अगर बात की जाए पंथ निरपेक्ष से क्या समझते हैं? जी हाँ, पंथ निरपेक्ष से आश्रय है उस राज्य को कहा जाता है पंथ निरपेक्ष जिसमें राज्य की निगाह में सभी पंथ या सभी धर्म जो है वो समान होते हैं। जी हाँ, यहाँ आगे लिखा हुआ पंथ निरपेक्ष राज्य से आशय है कि राज्य की दृष्टि में सभी धर्म जो है समान है और धर्म, पंथ व उपासना रीति के आधार पर राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करेगा। तो आपने देखा होगा प्रियम्बल में जो है किस तरीके से आपका 44वां संविधान संशोधन फॉर 1976 के उससे जो है ऐड हुआ आपका समाजवाद। अब पंथ निरपेक्ष की बात करें, समाजवाद सोशलिज्म की बात, पंथ निरपेक्ष यानी कि सेकुलरिज्म की बात आपकी, और इंटीग्रिटी यानी कि अखंडता की बात, ये तीन शब्द जो है आपके ऐड किए गए थे। वैसे भी यहाँ पर मैं बता दूँ पंथ और जो धर्म है इन दोनों शब्दों में भी अंतर है। वैसे कहते एक ही हैं लेकिन शब्दों में भी अंतर है। धर्म मतलब होता है धारयेति इति धर्मः, जो आप धारण कर रहे होते हैं वो आपका धर्म होता है। जबकि पंथ की बात की जाए तो एक तरीके से वहाँ तक पहुँचने का जो मार्ग होता है, ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं कि उस पंथ यानी कि इसको अपना करके जो है हम धर्म तक यानी कि वो लक्ष्य की हम प्राप्ति कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इतना ही था आज के वीडियो में। उम्मीद करते हैं जो है आज का जो आपका क्वेश्चन पेपर का जो सॉल्यूशन था वो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में, सहपाठियों के साथ में। आपकी जो लाइव क्लास होगी फिर से बता दे रहा हूँ 8:30 बजे ही होगी जो है प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास। तो मिलते हैं जल्दी अपने अगले वीडियो में। और मैंने कहा था एक Unacademy का एक वीडियो मैं बना दूंगा कि आप लोग कैसे वहां पर जाकर के पढ़ सकते हैं। जल्दी मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।